Hello everyone, आज हम डिस्कस करेंगे कि सीबीएसई ने सेशन 2020 से 2021 के स्टूडेंट्स के लिए मैथ्स के syllabus में क्या रिडक्शन किया है। इस वीडियो में आपको मैंने chapter wise with proper questions, कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके syllabus में से कट हो चुके हैं वो बताया है। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला चैप्टर है Real Numbers. Real Numbers में से एक ही टॉपिक डिडक्ट हुआ है जो कि है यूक्लिड्स डिवीजन लेमा। ये आपके syllabus में अब नहीं है, यानी कि क्वेश्चंस इसके बेस पर जो भी क्वेश्चंस थे वो अब नहीं पूछे जाएंगे। चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो इस पे बेस्ड थे। आपके एग्जाम में अब एग्जाम्पल 1 एंड एग्जाम्पल 2 ये दोनों नहीं आएंगे, क्योंकि एग्जाम्पल 1 में यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम यूज़ करके एचसीएफ निकालना है जो कि यूक्लिड्स डिवीजन लेमा पर बेस्ड है, एंड एग्जाम्पल 2 में आपको यूक्लिड्स डिवीजन लेमा यूज़ करके इसको सॉल्व करना है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके syllabus में से हट चुका है। नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास एग्जाम्पल 3 आपके एग्जाम में नहीं आएगा क्योंकि ये यूक्लिड्स डिवीजन लेमा पे बेस्ड है। एंड एग्जाम्पल 4 में देखिएगा, बुक में इसको यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम यूज़ करके इसका एचसीएफ निकाला है, है ना, लेकिन क्वेश्चन में कहीं ये मेंशन है कि ये इसी मेथड से आपको सॉल्व करना है, नहीं ना। तो हो सकता है सीबीएसई वाले यह क्वेश्चन आपको दे दें, तब आप क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड जो आप पढ़ चुके हैं उसको यूज़ करके एचसीएफ निकालेंगे, ना कि यूक्लिड्स डिवीजन लेमा या फिर यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम। ओके, तो हो सकता है ये फोर्थ क्वेश्चन आ जाए पेपर में, लेकिन टॉपिक ये इसी पे बेस्ड है, तो ये वैसे तो कट होना चाहिए, लेकिन अगर सीबीएसई वाले दे देते हैं तो आप कुछ कह नहीं सकते क्योंकि वो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी एचसीएफ निकाला जा सकता है। ओके, तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप एग्जाम्पल 4 को नेग्लेक्ट ना करें। ओके, अब देखिए एक्सरसाइज 1.1, अगर देखा जाए तो ये पूरा एक्सरसाइज कट है क्योंकि ये सब यूक्लिड्स डिवीजन लेमा या फिर एल्गोरिथम पे बेस्ड है, है ना। लेकिन मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप थर्ड वाला क्वेश्चन को निगलेक्ट ना करें क्योंकि यहाँ पर एचसीएफ आप प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से निकाल सकते हैं। बाकी सारे क्वेश्चन श्योर है कि ये कट है। First question, second question, fourth question and fifth question directly based हैं यूक्लिड्स डिवीजन लेमा और एल्गोरिथम पे, तो ये तो कट है आपका। थर्ड क्वेश्चन का मेरा सजेशन रहेगा कि आप इसको करके देखें। ओके, फर्स्ट चैप्टर में आपका सिर्फ इतना ही रिडक्शन है, बाकी सारी एक्सरसाइज आ रही हैं, कोई भी क्वेश्चन कट नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा सेकंड चैप्टर। सेकंड चैप्टर है हमारा पॉलिनोमियल्स। इसमें से क्या डिलीट हुआ है देखिए, इसमें वो क्वेश्चंस जिसमें आपको डिवाइड करना पड़ता है वो सारे क्वेश्चंस अब नहीं आएंगे, एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे, यानी कि जो कि डिवीजन एल्गोरिथम पे बेस्ड है, जहाँ पर हम डिवाइड करते हैं। तो देखते हैं कौन से क्वेश्चन है हमारे पास। एग्जाम्पल 6 आपके एग्जाम में नहीं आ सकता क्योंकि देखिए यहाँ पे डिवाइड करने के लिए बोल रहा है, मैंने आपको बताया था वो सारे क्वेश्चंस जिसमें डिवीजन इन्वॉल्व है वो अब नहीं आएगा। Okay, for the session 2020 to 2021। ओके, ध्यान दीजिएगा सिर्फ इस सेशन के लिए। अब देखिए एग्जाम्पल 7 यहाँ पे भी डिवाइड करा है तो ये भी नहीं आएगा, है ना। आगे देखते हैं, एग्जाम्पल 8 नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे डिवाइड करने के लिए बोला गया है, है ना। एग्जाम्पल 9 भी नहीं आएगा क्योंकि इसमें भी हमें डिवीजन करना पड़ता है। हालांकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था लेकिन इस बार ये नहीं पूछा जाएगा। ओके, अब हमारे पास आता है एक्सरसाइज 2.3। जैसे हमारा 1.1 पूरा कट था, यहाँ पर एक्सरसाइज 2.3 पूरी तरीके से कट है क्योंकि देखिए सारे क्वेश्चंस में आपको डिवीजन करना पड़ेगा। ओके, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जिसमें डिवीजन नहीं होगा, सारे क्वेश्चंस में डिवीजन परफॉर्म होगा, इसलिए ये आपके syllabus में अब नहीं आएगा। ओके, ये आपका सेकंड चैप्टर का ऑप्शनल एक्सरसाइज है। ओके, इनमें से कौन कौन सा क्वेश्चन नहीं आएगा देखिए, ऑप्शनल एक्सरसाइज में से आपका फोर्थ क्वेश्चन और फिफ्थ क्वेश्चन ये कट हो चुका है क्योंकि इसमें डिवीजन करना है आपको, यानी कि 1, 2 और 3 ये क्वेश्चन आपको करने हैं। ओके, कौन सा नहीं करना है आपको, fourth question and fifth question. क्यों? क्योंकि इसमें डिवीजन इन्वॉल्व है। ओके, अब देखिए third chapter pair of linear equations in two variables. इसमें एज सच कोई क्वेश्चन कट नहीं है, लेकिन एक टॉपिक कट है जिसका नाम है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। और मैंने वैसे भी आपको बताया था कभी भी एग्जाम में ये लिख के नहीं आता है कि इस पर्टिकुलर मेथड से आपको करना है, आपको जो मेथड ईजी लगता है आप उससे कर सकते हैं। लेकिन इस बार सीबीएसई ने आपके लिए सिंप्लीफाई कर दिया कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड को आपके syllabus में से कट कर दिया है। तो जहां भी आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज़ करना था अब आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। ओके, वो कट हो चुका है। एज सच कोई क्वेश्चन नहीं कटा है, लेकिन एक टॉपिक कटा है जो कि है cross multiplication method. Okay, next है हमारा फोर्थ chapter quadratic equation. CBSE ने आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल syllabus बना दिया है इस चैप्टर के लिए, क्योंकि इसमें से सारे वर्ड प्रॉब्लम्स, वो सारे क्वेश्चन जिसमें आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशंस बनानी पड़ती है, वो सारे प्रॉब्लम्स आपके लिए हटा दिए गए हैं। ओके, तो जितने भी वर्ड प्रॉब्लम्स है वो इस बार नहीं आएंगे, डायरेक्ट वो क्वेश्चन आएंगे जिसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन पहले से दे रखी होंगी। चलिए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस हैं वो। अब देखिए एग्जाम्पल 1 की फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट दोनों ही आपके syllabus से कट हो चुके हैं। ये क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि ये क्या है, वर्ड प्रॉब्लम है। एंड आपको वर्ड प्रॉब्लम्स नहीं पूछे जाएंगे, आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस दिया जाएगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जिसे आपको सॉल्व करना है। नेक्स्ट देखते हैं एक्सरसाइज 4.1 में देखिए सेकंड क्वेश्चन पूरी तरीके से कट है क्योंकि ये सारे वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, है ना। देखिए फर्स्ट पार्ट ये कट है आपका, लेकिन फर्स्ट क्वेश्चन ज़रूर आ सकता है क्योंकि इसमें वर्ड प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड क्वेश्चन आपका पूरी तरीके से कट है। ये भी आपके सेकंड क्वेश्चन का पार्ट्स हैं, तो ये भी आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। अब देखते हैं हम एक्सरसाइज 4.2। एक्सरसाइज 4.2 में आपका सेकंड क्वेश्चन से लेकर सिक्स्थ क्वेश्चन तक ये सारे क्वेश्चंस कट हैं क्योंकि ये सारे वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, तो ये आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है क्योंकि ये वर्ड प्रॉब्लम नहीं है। एग्जाम्पल 11 एंड एग्जाम्पल 12 ये भी नहीं आएगा क्योंकि ये भी क्या है, वर्ड प्रॉब्लम्स है आपके। एग्जाम्पल 15 भी कट है। आप बुक में मार्क कर लीजिए कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके syllabus में से कट हैं। एक्सरसाइज 4.3 में आपके 4 से लेकर 11 तक सारे क्वेश्चंस कट हैं, तो देखिए ये क्वेश्चन सारे आपके नहीं पूछे जाएंगे, आप बुक में मार्क कर सकते हैं इसको। क्वेश्चन 10 एंड क्वेश्चन 11 ये भी आपका कट है। एग्जाम्पल 17 आपका कट है। एक्सरसाइज 4.4 में देखिए third question, fourth question and fifth question, ये तीनों ही वर्ड प्रॉब्लम्स हैं तो ये नहीं आएंगे। ओके, फिफ्थ चैप्टर है हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी कि एपी। इसमें से क्या हटाया गया देखिए, वो सारे सिचुएशनल प्रॉब्लम जो कि रियल लाइफ पे बेस्ड है, वो सारे प्रॉब्लम जिसमें सम का फॉर्मूला लग रहा है। ओके, एस एन का फॉर्मूला लग रहा था, क्या होता है एस एन का formula, N upon two, two A plus N minus one into D. Okay, ये फॉर्मूला जिस भी वर्ड प्रॉब्लम में यूज हो रहा है एंड सिचुएशनल वर्ड प्रॉब्लम होनी चाहिए, वो, वो डिडक्टेड है। चलिए देखते हैं कौन से क्वेश्चंस हैं वो। एग्जाम्पल 16 का ये जो थर्ड पार्ट है वो आपके एग्जाम में नहीं आएगा क्योंकि ये सम पर बेस्ड है, एस सेवन निकालना है आपको। ओके, ये एक सिचुएशनल प्रॉब्लम है जिसमें जो सम वाला पार्ट है, ठीक है, जिसमें आपको सम निकालना है, सिर्फ वही नहीं पूछा जाएगा, बाकी जो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट है उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो पूछे जा सकते हैं। ओके, अब देखिए एक्सरसाइज 5.3 में से क्वेश्चन नंबर 15, 16, 17 एंड 18, ये चारों क्वेश्चंस कट हैं क्योंकि ये सम पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं। ओके, इसका मतलब ये नहीं है कि सारे सम पे बेस्ड क्वेश्चंस कट हैं, मतलब वो क्वेश्चंस जिसमें डायरेक्टली पूछा गया है find the sum of first 10 natural number, तो इस टाइप के क्वेश्चंस कट नहीं होंगे क्योंकि वो सिचुएशनल प्रॉब्लम नहीं है। ओके, वो सारे प्रॉब्लम जो सिचुएशनल प्रॉब्लम है और जिसमें एस एन का फॉर्मूला लगेगा वो ही कट है। ओके, अब आप कहें कि, um, find the sum of first 10 multiples of 25, तो ये क्वेश्चन कट नहीं होगा। हालांकि इसमें सम का फॉर्मूला लग रहा है लेकिन ये कट नहीं होगा क्योंकि ये सिचुएशनल वर्ड प्रॉब्लम नहीं है। ओके, आगे देखते हैं हम। इसी तरीके से नाइनटीन्थ क्वेश्चन एंड ट्वेंटियथ क्वेश्चन ये भी कट है। देखिए आपको दिखने से ही लग रहा है ये रियल लाइफ पे बेस्ड क्वेश्चन है, है ना, और इसमें क्या लग रहा है, सम का फॉर्मूला लग रहा है, इसलिए ये क्वेश्चन नहीं आएगा। अब देखते हैं ऑप्शनल एक्सरसाइज। ऑप्शनल एक्सरसाइज में से आपका first question and second question को छोड़कर बाकी सारे क्वेश्चन कट हैं, जिसमें से फर्स्ट क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर करिएगा। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन आपका आ रहा है, बाकी सारे क्वेश्चन कट हैं, यानी कि थर्ड क्वेश्चन आपके में नहीं आएगा, फोर्थ एंड फिफ्थ क्वेश्चन ये भी नहीं आएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हमारा सिक्स्थ चैप्टर। सिक्स्थ चैप्टर हमारा है ट्रायंगल्स। इसमें से कोई क्वेश्चन डिडक्टेड नहीं है, लेकिन दो थ्योरम के प्रूफ आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। चलिए देखते हैं कौन से दो थ्योरम है वो। ये देखिए थ्योरम 6.6 एंड थ्योरम 6.9। ओके, इनके प्रूफ अब नहीं आएंगे, ये थ्योरम नहीं हटी है, इनका प्रूफ नहीं आएगा। ओके, तो 6.6 जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम हुआ करता था, लेकिन इसका प्रूफ नहीं आएगा। ये थ्योरम आएगी लेकिन इसका प्रूफ नहीं आएगा। इसके बेस पे जो भी क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चंस आएंगे, कोई क्वेश्चन नहीं कटा इस चैप्टर में से, सिर्फ इन दोनों थ्योरम्स के प्रूफ कटे हैं। 6.9 थ्योरम कौन सी है? कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम है। ओके, इन दोनों का थ्योरम का प्रूफ नहीं आएगा। नेक्स्ट है हमारा चैप्टर 7 कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। इसमें से हमारा एक टॉपिक डिडक्ट हुआ है जिसका नाम है एरियाज ऑफ ट्रायंगल। ओके, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल जिसका फॉर्मूला था हाफ एक्स वन ब्रैकेट में y two minus y three plus x two bracket में y three minus y one plus x three bracket में y one minus y two. Okay, इस फॉर्मूले से जो हम एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालते थे वो अब हट चुका है। ओके, क्वेश्चंस देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस है इस पे बेस्ड। एग्जाम्पल 11 एंड एग्जाम्पल 12 ये दोनों नहीं आएंगे क्योंकि इसमें एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है आपको। ओके, तो ये दोनों डिडक्टेड है। एग्जाम्पल 13 ये नहीं आएगा क्योंकि इसमें भी एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है आपको। एग्जाम्पल 14 के लिए देखिए, इसको दो तरीके से कर सकते हैं। एक जनरल मेथड होता है जिसमें हम A B plus B C is equals to C A. अगर मान लीजिए एक लाइन पर तीन पॉइंट्स हैं ए, बी और सी, इन तीनों को कोलिनियर तब कहते हैं जब A B plus B C is equals to A C या फिर सी ए इसके इक्वल आ जाए। तो इस मेथड से आप करेंगे तो, तो ये क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। अगर एक और मेथड होता है जिसमें हम area of triangle A B C is equals to zero करके करते थे, ओके, तो वो वाला मेथड आप यूज़ नहीं कर सकते, आप ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो एज सच हम ये नहीं कह सकते ये क्वेश्चन कट है, क्योंकि ये क्वेश्चन इस वाले तरीके से भी किया जा सकता है, इसलिए हम ये नहीं कह सकते ये क्वेश्चन कट है। ओके, तो इसको करके देख लीजिएगा आप इस वाले मेथड से, A B plus B C is equals to C A. Okay, general method कहते हैं हम इसको। ओके, एग्जाम्पल 15 देखिए, ये भी कट होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल पूछा है, यानी कि एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल किस तरीके से निकलता है। देखिए आपको पता है एक डायगोनल ज्वाइन करने पर दो ट्रायंगल बन जाएंगे और आपको यहाँ पे फिर क्या लगाना पड़ेगा, ट्रायंगल का एरिया, है ना। तो यहाँ पे देखिए ये वाला क्वेश्चन भी क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। इनडायरेक्टली यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रायंगल का यूज हो रहा है। नाम तो लिखा हुआ है एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, बट हमें किसके हेल्प से करना है, एरिया ऑफ ट्रायंगल के हेल्प से। तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में। अब देखिए एक्सरसाइज 7.3, इसमें से फर्स्ट क्वेश्चन कट है।
सेकंड के लिए मैंने आपको बताया था कि ये दूसरे तरीके से भी हो सकता है कोलिनियर वाला क्वेश्चन, है ना, तो इसके लिए हम कंफर्मली नहीं कह सकते ये क्वेश्चन नहीं आएगा, इसके लिए आप रिस्क मत लीजिए, इसको करके देखिएगा। थर्ड क्वेश्चन ये कट है आपका, फोर्थ क्वेश्चन ये भी कट है आपका, फिफ्थ क्वेश्चन ये भी आपका कट है। ओके, सिर्फ सेकंड क्वेश्चन को छोड़ के बाकी सारे क्वेश्चंस आपके कट हैं। अब देखिए ऑप्शनल एक्सरसाइज में से फिफ्थ क्वेश्चन का देखिए, सेकंड पार्ट में जो ये वाला पार्ट है, देखिए also calculate the area of the triangles in these cases, ये वाला पार्ट नहीं आएगा, बाकी सारे पार्ट पूछे जा सकते हैं क्योंकि बाकी एरिया ऑफ ट्रायंगल से इन्वॉल्व नहीं है। ओके, एंड सिक्स्थ क्वेश्चन आपका कट है पूरी तरीके से। फिफ्थ क्वेश्चन में आपका सेकंड पार्ट का इतना वाला पार्ट ये आपका कैंसिल है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा eighth chapter introduction to trigonometry. इसमें से दो टॉपिक डिलीटेड है। पहला टॉपिक मुझे ज़रा समझ में नहीं आया है कि motivate the ratios whichever are defined at 0 and 90 degree. तो सॉरी मैं इस टॉपिक को आपको बता नहीं सकता इस टॉपिक में से क्या डिलीटेड है। सेकंड टॉपिक में देखिएगा कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे जो भी रेशियोज डिफाइंड थे वो डिलीटेड हैं। देखते हैं कौन से हैं। देखिए ये जो फॉर्मूलेज हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे बेस्ड, ये आपके सिलेबस में नहीं है, यानी कि इस पे बेस्ड क्वेश्चन भी आपके सिलेबस में नहीं पूछा जाएगा। ओके, कौन कौन से क्वेश्चन है देखिए, example 9, example 10 and example 11। इन तीनों एग्जाम्पल्स में आपके कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वाला कॉन्सेप्ट लग रहा है, तो ये तीनों क्वेश्चंस आपके सिलेबस में यानी कि एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। ओके, एक्सरसाइज में देखते हैं हम। एक्सरसाइज 8.3 पूरी तरीके से कट है आपके लिए, क्योंकि इन सब में क्या लग रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वाला कॉन्सेप्ट लग रहा है। ओके, 1 2 3 4 5 6 एंड 7 ये भी आपके कट है। 6 एंड 7 नेक्स्ट पेज पे है हमारे, ये देखिए सिक्स्थ एंड सेवन्थ ये क्वेश्चन भी आपके कट है। अब देखिए एक्सरसाइज 8.4, इसमें से सिर्फ थर्ड क्वेश्चन जो है आपकी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पे बेस्ड है, इसलिए ये क्वेश्चन नहीं आएगा, बाकी सारे क्वेश्चंस आएंगे। और जो प्रूफ वाले क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है आपको। ओके, सिर्फ ये थर्ड वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। ओके, एट्थ चैप्टर में सिर्फ इतना ही है। अब देखते हैं नाइन्थ चैप्टर में हम। नेक्स्ट है हमारा ninth chapter some applications of trigonometry, यानी कि यहाँ पर हमने एट्थ चैप्टर में जो भी पढ़ा है वो सब अप्लाई किया है यहाँ पे। तो इस चैप्टर में कोई भी डिलीशन नहीं है, कुछ भी नहीं काटा गया है इसमें। जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वाला फॉर्मूला वहाँ पर कटवा दिया गया था उसके बेस पे जो क्वेश्चंस इस चैप्टर में वो नहीं कटेंगे। ओके, तो आपने वहाँ पर तो छोड़ दिया उस टॉपिक को, यहाँ पर आपको पढ़ना पड़ेगा। तो मेरा सजेशन है कि आप वहीं पे पढ़ लीजिए ताकि आपको यहाँ पर कोई दिक्कत ना आए। नेक्स्ट है हमारा टेंथ चैप्टर सर्कल्स। इसमें से कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं हुआ है, दो ही तो एक्सरसाइज है इसमें, है ना। पहला एक्सरसाइज तो बहुत ही सिंपल है, सेकंड एक्सरसाइज में कुछ ही क्वेश्चंस हैं, तो इस टॉपिक में से कुछ भी कैंसिल नहीं हुआ है, कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हमारा इलेवेंथ चैप्टर कंस्ट्रक्शंस में से आपका सिर्फ एक ही टाइप का क्वेश्चन डिलीट हुआ है जिसमें आपको ट्रायंगल सिमिलर बनाना है। ओके, एक ट्रायंगल आपको दे रखा होगा और दूसरा ट्रायंगल आपको बनाना है similar to the given one. Okay, तो फर्स्ट एग्जाम्पल ये आपके में नहीं आएगा। और देख लेते हैं हम, एग्जाम्पल 2 भी नहीं आएगा आपके में, क्योंकि यहाँ पे भी देखिए आपको एक ट्रायंगल सिमिलर बनाना है। ओके, एक्सरसाइज 11.1 में फर्स्ट क्वेश्चन को छोड़ के बाकी सारे क्वेश्चन कट हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन से लेके सेवन्थ क्वेश्चन तक ये सारे ट्रायंगल सिमिलर बनाने वाले क्वेश्चंस हैं। ओके, तो ये सारे क्वेश्चंस आपके में कट हैं। फर्स्ट क्वेश्चन सिर्फ आपको करना है, बाकी सारे क्वेश्चंस आपके सिलेबस में से डिडक्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा twelfth chapter area related to circles. इसमें देखिए आपका कौन सा क्वेश्चन डिलीट किया गया है, वो सारे क्वेश्चन जिसमें सेंट्रल एंगल, सेक्टर का एंगल 120 डिग्री हो, वो वाले क्वेश्चंस डिलीट कर दिए गए हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो क्वेश्चन नहीं आ सकता, उसमें वैल्यू चेंज करके आपको कुछ और भी दे सकते हैं, हो सकता है 60 डिग्री कर दें, लेकिन 120 डिग्री के लिए आपको अब सॉल्व नहीं करना है। ओके, चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। एग्जाम्पल 3 देखिए, यहाँ पर सेंट्रल एंगल 120 डिग्री है, इसलिए ये क्वेश्चन अब नहीं आएगा। ओके, एंड एक्सरसाइज 12.2 में सेवेंथ क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए एंगल 120 डिग्री है, इसलिए ये क्वेश्चन भी नहीं आएगा। बाकी सारे क्वेश्चंस नॉर्मल हैं, वो सारे आ सकते हैं। ओके, उनमें से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। Chapter 13 surface areas and volumes, इसमें से कौन सा टॉपिक हटाया? इसमें से वो वाला टॉपिक हटाया जो कि है फ्रस्टम ऑफ कोन। कोन का एक पार्ट होता है जो कि फ्रस्टम ऑफ कोन कहलाता है, उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे कट होंगे, चाहे उसका वॉल्यूम हो, चाहे कर्व सरफेस एरिया हो, चाहे टोटल सरफेस एरिया हो, वो सारे क्वेश्चंस कट होंगे। तो देखिए एग्जाम्पल 12 जो कि इस पे बेस्ड है, इसलिए ये क्वेश्चन नहीं आएगा। आगे देखते हैं और एग्जाम्पल 13 एंड एग्जाम्पल 14 ये नहीं आएंगे, क्योंकि देखिए आप फ्रस्टम ऑफ कोन है यहाँ पे, है ना, तो ये क्वेश्चन नहीं आएंगे। एग्जाम्पल 13 एंड एग्जाम्पल 14। एक्सरसाइज में देखते हैं हम, एक्सरसाइज 13.4 में सारे क्वेश्चंस कट हैं क्योंकि ये फ्रस्टम ऑफ कोन पे बेस्ड है। ओके, तो पूरी एक्सरसाइज आपके लिए कट है। कितना सिंपल हो गया आपके लिए सब कुछ। ओके, ऑप्शनल एक्सरसाइज में देखिए फिफ्थ क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि देखिए यहाँ पे फ्रस्टम ऑफ कोन इन्वॉल्व है, है ना। सिक्स्थ क्वेश्चन और सेवन्थ क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर उसके फॉर्मुलेज डिराइव करवाए गए हैं, है ना। देखिए derive the formula for curved surface area and total surface area of the frustum of cone, है ना। और सेवन्थ क्वेश्चन में देखिए इसका वॉल्यूम निकलवाया गया है, तो ये क्वेश्चन भी नहीं आएंगे। तो थर्टीन चैप्टर में इतना ही है। नेक्स्ट देखते हैं हमारा फोर्टीन चैप्टर स्टैटिस्टिक्स। इसमें से देखिए कौन सा टॉपिक डिलीटेड है। जो मीन निकालने के लिए हमारे पास कई मेथड्स होते थे, है ना, direct method, assumed mean method, step deviation method, जिसमें से स्टेप डेविएशन मेथड को हटा दिया गया है। यानी कि मीन अब आपको निकालना है सिर्फ डायरेक्ट मेथड से एंड एज्यूम्ड मीन मेथड से। इन दोनों मेथड में से आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं, स्टेप डेविएशन मेथड आपको नहीं यूज़ करना है।
एंड दूसरा टॉपिक जो इसमें से डिलीट हुआ है वो है ओजाइव वाला, है ना, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी ग्राफ हम बनाते थे वो डिलीटेड है, यानी कि एग्जाम्पल 9 नहीं आएगा आपके में। ओके, और एक्सरसाइज में देखिएगा एक्सरसाइज 14.4 ये पूरी तरीके से कट है क्योंकि ये ओजाइव पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं। First, second and even third question ये तीनों कट हैं आपके लिए। हमारा लास्ट चैप्टर है फिफ्टींथ चैप्टर प्रोबेबिलिटी, इसमें कोई भी टॉपिक डिलीट नहीं किया गया है। बहुत ही सिंपल टॉपिक है प्रोबेबिलिटी, इसमें से भी क्या हटाएंगे हम, तो इसमें कोई डिलीशन नहीं है। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि मैथ्स के सिलेबस में क्या रिडक्शन है। अगर आप चाहते हैं कि कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो मैंने चैप्टर आपको पढ़ा दिया है उसका सॉल्यूशन आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में उस क्वेश्चन को टाइप करिएगा, मैं एक वीडियो में उसका सॉल्यूशन आपके नाम सहित उसको बता दूंगा। Thank you, have a nice day.